वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे और इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। और कल क्या होगा ये कभी मत सोचो, कल क्या होगा ये कभी मत सोचो, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल दे। हेलो my dear students, मैं राहुल सर आप सभी का एक स्पेशल गणित के मैराथन में, जी हाँ, गणित के मैराथन में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप देख पा रहे कि ये 2020 मैराथन है जिसका डिमांड हर एक स्टूडेंट को रहता है, क्योंकि आपको भी पता है कि ये एक ऐसा मैराथन है जो सभी COMPETATIVE EXAM को कवर कर लेगा, चाहे वो कोई भी, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, डिफेंस का एग्जाम हो, रेलवे का एग्जाम हो, या पूरे ऑल ओवर इंडिया में अगर आप कोई भी, जी हाँ, अगर आप कोई भी COMPETATIVE EXAM देने जा रहे हैं और आपके एग्जाम में गणित पूछता है, जी हाँ, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, सुपर टेट, सी टेट, कोई भी बैंक, एसएससी, रेलवे, हर एग्जाम की बात कर रहा हूं मैं, वो स्टूडेंट हमारे साथ इस 2020 स्पेशल सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। ये सीरीज दोपहर में एक बजे से चलाया जाएगा, ठीक है, जिसमें हम गणित के सभी चैप्टर से, जितने भी चैप्टर होते हैं गणित में, जितने भी टॉपिक होते हैं, सभी टॉपिक से हम 20 प्रश्नों को आपके सामने रखेंगे। चार ऑप्शन आपको दिया रहेगा और हम उनका ट्रिकली सॉल्यूशन करेंगे, बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ अच्छे से समझाते हुए। और ये मैराथन आपके लिए बहुत स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस मैराथन में आप अपने आप को पहचान पाएंगे कि आपने 20 में 20 क्या आपके अंदर कैपेसिटी है, क्या आप 20 में 15 बना सकते हैं, क्या 20 में 18 बना सकते हैं। चलिए इस मैराथन की शुरुआत करते हैं। और अगर ये मैराथन आपको अच्छा लगा तो हम आपसे उम्मीद करते हैं कि इस मैराथन के बारे में आप अपने सभी दोस्तों के साथ डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस मैराथन की शुरुआत मैं एक नए जोशो जुनून के साथ कर रहा हूं और मैं आप लोगों से बहुत अपेक्षा रखता हूं कि इस, इस मैराथन को लाइक करेंगे, लोगों तक पहुंचाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमारा कहना है आपकी सफलता हमारी पहचान। जब तक हम आपको सफल नहीं कराएंगे तब तक हमारी कोई पहचान नहीं है। जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके इस मैराथन को लोगों के पास शेयर करिएगा। और आज ये पहला क्लास है, दूसरे तीसरे क्लास तक आते आते भीड़ जो है वो दुगनी तिगनी चौगनी पांच गुनी होनी चाहिए। और इस मैराथन की सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें गप नहीं किया जाएगा, कमेंट पे ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाएगा, सिर्फ सिर्फ एक लक्ष्य, वो लक्ष्य है कि गणित को चकनाचूर कर देना है एकदम जीरो लेवल से। चलिए शुरुआत करते हैं, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करते। ये हमारा पहला क्लास है जी गणित के मैराथन का, ये हमारा पहला सवाल है, पहला क्लास है। और हमने लिखा है कि सभी परीक्षा वाले प्रश्न का हल करेंगे, और यहां हमने लिखा है कि तोड़ेंगे नहीं तो छोड़ेंगे नहीं, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। चलिए शुरुआत करते हैं इस मैराथन की। पहला सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड के ऊपर, और हर चैप्टर से क्वेश्चन रहेगा, इस बात को ध्यान रखिए। पहला क्वेश्चन आपको रेशियो से आ गया, पहला क्वेश्चन आपको रेशियो से आ गया, और पहला सवाल जो आपके स्क्रीन के ऊपर है कह रहा है कि सर ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर पांच अनुपात सात और सी अनुपात डी बराबर आठ अनुपात नौ। लेकिन यहां पर ए बी सी डी नहीं पूछ रहा है, आपसे सिर्फ पूछ रहा है कि ए अनुपात डी क्या होगा। देखिए ये एक ऐसा मैराथन है जिसमें हम हर चैप्टर टॉपिक से क्वेश्चन लेके आए, दो दो तीन तीन क्वेश्चन हर टॉपिक से रहेगा, कहीं दो से, कहीं तीन क्वेश्चन, कहीं दो क्वेश्चन। तो बहुत ही शानदार मैराथन की हमने शुरुआत की है, और मैंने इस मैराथन की शुरुआत इसलिए की है ताकि ये हर एक एरिया को कवर करे, सभी COMPETATIVE EXAM में आए, और साथ ही साथ ये इतने ज्यादा लोगों तक जाए, ठीक है, क्योंकि इस तरह की क्लासेस की डिमांड होती है और पूरा हिंदुस्तान चाहेगा कि वो राहुल सर के मैराथन 2020 मैराथन की में पार्टिसिपेट करे और उस मैराथन में भाग ले। चलिए ए बी ए बी का वैल्यू दिया हुआ है, बी रेशियो सी का दिया हुआ है, सी रेशियो डी का। देखिए बाबू, जब ए अनुपात बी दिया रहे, बी अनुपात सी दिया रहे और सी अनुपात डी डी, डी दिया रहे, पहला प्रश्न जिसपे, पहला लाइन जिसपे खत्म हो दूसरा उसी पे शुरू हो, दूसरा जिसपे खत्म हो तीसरा उसी पे शुरू हो, और आपसे सिर्फ ए और डी पूछे, ए यानी जहां से प्रश्न की शुरुआत की गई, डी जहां से इस प्रश्न का अंत किया गया, सिर्फ इन दोनों के बारे में पूछे तो एक रूल होता है कि अगर शुरू वाले तीनों संख्याओं को हम आपस में गुणा करते हैं, शुरू में जो तीनों रेशियो दिया हुआ है उसके शुरू वाले को हम अगर आपस में गुणा करते हैं अंको, आठ पचे चालीस दिया एक सौ बीस, ये ए का मान निकाल कर देगा। और अगर हम इन तीनों को आपस में गुणा करते हैं, ये रूल हर जगह लगेगा, ठीक है। नौ सती तिरसठ और तिरसठ गुने चार करिए, छह चक चौबीस, तीन चक बारह, दो सौ बावन, ये डी को निकाल कर देगा। चालीस तिया एक सौ बीस, चार छक चौबीस, चार तिया बारह, ठीक है, आ, तीन दहे के तीस और इक्कीस तिया तिरसठ, यानी इस पहले प्रश्न का जो उत्तर हो गया वो दस अनुपात इक्कीस हो गया, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। बिल्कुल कुछ भी दिक्कत हो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिए, जहां पर टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना हो तो, ठीक है, मैथ और रीजनिंग का टेस्ट सीरीज हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए। एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, एप्लीकेशन है DREAM CLASSES OFFICIAL। चलिए दूसरा क्वेश्चन, सीख पा रहे हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम जीरो लेवल से। चलिए, कह रहा है कि सर एक्स का 10% बराबर बाई का 20%। इसको हम रेशियो का भी प्रश्न कह सकते हैं, परसेंटेज का भी प्रश्न, क्योंकि इस तरह के प्रश्न दोनों दोनों टॉपिक में, चैप्टर में आता है, रेशियो में भी आता है और परसेंटेज में भी। आपसे पूछ रहा है find the value of X ratio Y. कुछ नहीं करना है बाबू, बराबर में आपने बचपन से ही सुना है, फाइव सिक्स सेवन एट से आप सुनते आ रहे हैं कि सर बराबर में ऊपर ऊपर कटता है और नीचे नीचे कटता है, यानी अगर ये दोनों बीच में बराबर है तो क्या प्रतिशत से प्रतिशत काट सकते हैं? बिल्कुल। क्या हम जीरो से जीरो काट सकते हैं? बिल्कुल। यानी एक्स बराबर टू बाई, बाई को पकड़ को इधर ले आइए तो गुना में है, इधर आएगा तो भाग में, बराबर दो, और किसी भी संख्या के नीचे कुछ नहीं तो आप एक लिख दीजिएगा ना तो कोई दिक्कत नहीं है, यानी क्योंकि हमें अनुपात में लाना था, एक्स रेशियो बाई बराबर टू रेशियो वन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि बी नंबर ऑप्शन को हमने टिक लगा दिया। एकदम शालीनता से इस सीरीज की हमने शुरुआत की है और हम बहुत उप, बहुत उपेक्षा के साथ बहुत बहुत कुछ हम चाहते हैं कि आप हमारे लिए बहुत बेहतर से बेहतर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस मैराथन को पहुंचाएं, क्योंकि जितना ज्यादा लोगों तक आप पहुंचाइएगा ये मैराथन उतना बड़ा होगा, ठीक है, और उतना एनर्जी के साथ इस पे काम किया जाएगा। चलिए तीसरा सवाल, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ले लीजिए एक पर एक रेशियो से, एक परसेंटेज से, अब एक टाइम एंड वर्क से। आइए शुरुआत करते हैं तीसरे प्रश्न की, और ये बहुत शानदार प्रश्न कह रहा है एबीसी तीन आदमी किसी काम को क्रमशः दस दिन में, बारह दिन में और पंद्रह दिन में, मतलब ए दस दिन में, बी बारह दिन में और सी पंद्रह दिन में आ, दिनों में समाप्त करते हैं। यदि तीनों मिलकर एक साथ काम करें तो काम को कितने दिन में समाप्त करें। देखिए एक इसमें टाइम एंड वर्क में है कि अगर ए और बी करे तो दोनों मिलकर ए किसी काम को एक दस दिन में, बी किसी काम को पंद्रह दिन में, तो ए और बी, तो आपने फॉर्मूला जब ए और बी दोनों मिलकर पूछे, ठीक है, तो आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा ए बी बटे ए प्लस बी, हाँ या ना। अब रहे कि जब दो आदमी ए बी दिया रहे और किसी ए का दिया रहे और अगर बी का पूछे तो फॉर्मूला होता है ए बी बटे, जैसे इसको एक्स मानिए, ठीक है, इसको क्या मानिए, एक्स मान लीजिए और इसको बाई मान लीजिए, तो आपने फॉर्मूला पढ़ा था एक्स बाई बटे बाई माइनस एक्स, मतलब किसी दो का दिया रहे, ठीक है, और दूसरे का पूछे, आ, किसी एक का दिया रहे दूसरे का पूछे तो एक्स बटे बाई माइनस एक्स बाई बटे बाई माइनस। लेकिन ये यहाँ पे नहीं पूछ रहा है, ये कह रहा है सर ए दस दिन में, बी बारह दिन में और सी पंद्रह दिन में, तीनों मिलकर जब ए बी और सी तीनों दिया रहे तो तीनों मिलकर करेंगे। जब पूछे कि तीनों मिलकर कितने दिन में करेंगे तो एक फॉर्मूला लिखिएगा A plus B plus C बराबर ए बी सी बटे A B plus B C plus C A. ये ए बी लिखा हुआ है स्टार्टिंग वाला, ए बी सी बटे A B plus B C plus C A. कब? जब तीनों का अकेले अकेले दिया रहे और तीनों का एक साथ पूछे तो ए बी सी बटे A B plus B C plus C A, ठीक है, यानी तीनों मिलकर काम को कितने दिन में करेंगे, ए दस गुने बारह गुने पंद्रह, पहले ए बी है तो ए बी ये दोनों है ना, बारह दही के एक सौ बीस, बी सी है पंद्रह गुने बारह एक सौ अस्सी, और सी ए है पंद्रह दही के डेढ़ सौ, यानी दस गुने बारह गुने पंद्रह बटे एक सौ अस्सी और एक सौ बीस तीन सौ, तीन सौ डेढ़ सौ, जीरो से जीरो, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन चक बारह, कितने दिन में? चार दिन में। कितने दिन में तीनों मिलकर करेंगे? चार दिन में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। कुछ ऐसे करके भी बनाया जा सकता है, one by ten plus one by twelve plus one by fifteen. इसको हम कहते हैं भाग विधि पर। जब काम हो जाए तो उलट दीजिए, क्योंकि भाग का उल्टा समय होता है। आप इस पर भी बना सकते हैं, लेकिन ये सबसे बेहतरीन शॉर्टकट है कि ए दिया रहे, बी दिया रहे, सी दिया रहे और ए बी सी पूछे तो ए बी सी बटे A B plus B C plus C A. बोलिए ए बी सी बटे A B plus B C plus C A, एकदम दिमाग में घुसाइए अपने अंदर। चलिए चौथा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, ये मिक्सचर एंड एलिगेशन। लीजिए चार प्रश्न और चार चैप्टर, चार प्रश्न और चार चैप्टर आ चुका है जी। मिक्सचर एंड एलिगेशन, 200 ग्राम धातु में जस्ता और तांबा पांच अनुपात तीन है। धातु कितने का है जी? सर धातु है 200 ग्राम का, और 200 ग्राम में आ, जस्ता और तांबा, जस्ता और तांबा जो है वो किस रेशियो में है? पांच अनुपात तीन में है। कितना तांबा और मिला दिया जाए कि अनुपात तीन अनुपात में। देखिए अगर इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में आए, कहीं भी आए, तो पूरा मिश्रण कितना है सर? पूरा मिश्रण है 200 ग्राम, और 200 ग्राम में जस्ता कितना है? पांच, और तांबा तीन, पांच तीन आठ, और आठ की वैल्यू क्योंकि रेशियो में योग्य है आठ और ग्राम में योग्य है 200, तो आठ कलम का दाम 200, तो एक कलम का दाम देखिए पांच तीन आठ की वैल्यू 200, तो आठ दूनी सोलह और आठ पच्चीस चालीस, पैंतालीस हो जाएगा, पैंतालीस पच्चीस, पच्चीस अठी दो सौ। समझिए इस चीज को, पांच तीन आठ कलम का दाम, अगर कलम हम मान ले इसको, हालांकि कलम है नहीं है, जस्ता और तांबा है, या फिर ऐसे कहिए कि आठ व्यक्ति जो है वो दो सौ रुपया कमाते हैं, या आठ व्यक्ति का खर्च दो सौ रुपया है, तो एक व्यक्ति का खर्च दो सौ भागे आठ, दो सौ भागे आठ करिएगा तो पच्चीस आएगा, ठीक है। दो सौ भागे आठ करिए, क्योंकि सौ में आठ से भाग दीजिएगा तो साढ़े बारह, तो दो सौ में भाग दीजिएगा तो साढ़े बारह का दुगना पच्चीस, क्योंकि सौ का दुगना दो है। सीधे सीधे करिए ना कि पांच तीन आठ की वैल्यू दो सौ, तो एक की वैल्यू पच्चीस, तो पांच की वैल्यू पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, और तीन की वैल्यू यानी 125 ग्राम जस्ता है और 75 ग्राम तांबा है। ये अलग अलग जब इस तरह के प्रश्न हो, जब मिश्रण गिवन हो और एक रेशियो गिवन है, तो दोनों को अलग अलग पार्ट में डिवाइड दीजिए, डिवाइड कर दीजिए। जैसे मान लीजिए कि अगर जस्ता और तांबा 50 ग्राम है, ठीक है, तो और जस्ता और तांबा का रेशियो दिया है तो अलग अलग पार्ट में निकाल दीजिए। यही कह रहा है कि धातु कितने का है जी, 200 ग्राम का, उसमें तांबा, जस्ता और तांबा 5 और 3, तो 5 3 8 का वैल्यू 2, तो आठ पाँच तीन आठ का वैल्यू 200, तो एक का वैल्यू पच्चीस अट्ठी दो सौ होगा ना, तो पाँच की वैल्यू एक का पच्चीस, तो पांच का पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ठीक है, पच्चीस, ये पच्चीस तीन पचहत्तर, एक का पचहत्तर पच्चीस और पांच का एक सौ पच्चीस, तीन का पचहत्तर। अब देखिए करना क्या है कि जस्ता को ऊपर रखिए, क्योंकि जस्ता पहले है, जस्ता को ऊपर, तांबा नीचे है, तांबा को नीचे। अब देखिए कह रहा है कि इसमें कितना तांबा और मिला दे, तांबा बोल रहा है, जस्ता में नहीं बोल रहा है, तांबा ये हो गया, जस्ता ये हो गया। कह रहा है कि जस्ता ऊपर है, तांबा नीचे, कितना तांबा और मिलाया जाए, तो कितना जगह, कितना, क्यों, कब, कैसे रहे, तो एक्स तांबा मिलाइएगा। और अनुपात क्या खोज रहा है, अनुपात खोज रहा है तीन अनुपात पांच, यानी तीन बटे पांच, तीन अनुपात का मतलब क्या, बटा, और इसके बराबर हो जाए। बस कुछ नहीं करिए, तिरछा तिरछी गुना करिए, पच्चीस, एक सौ पच्चीस गुने पांच, छह सौ पच्चीस बराबर होगा ना, पच्चीस तिया पचहत्तर, दो सौ पच्चीस, पचहत्तर तिया दो सौ पच्चीस, ठीक है, plus x into three, three x हो जाएगा ना। अब इसको इधर करिए तो थ्री एक्स बराबर छः सौ पच्चीस में दो सौ पच्चीस गया, तो थ्री एक्स बराबर चार सौ, तो एक्स बराबर चार सौ बटे तीन करेंगे, और चार सौ बटे तीन करिएगा तो ये आपका आ जाएगा एक सौ तैंतीस पूर्णांक, ये देखिए सही से लिखा हुआ है, ये ऐसे लिखा हुआ है एक सौ तैंतीस पूर्णांक एक बटे दो तीन ग्राम, और ये इतना ही आएगा एक सौ तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन ग्राम। देखिए शालीनता से समझिए, हम चाहते हैं कि थोड़ा सा समय लगे लेकिन हम आपको बेहतर से बेहतर सिखा पाएं, ठीक है, ठीक है, काम अधिक और बातें कम करें और आपको बेहतर से बेहतर सिखा पाएं। 200 ग्राम धातु में जस्ता और तांबा है, ठीक है, ये 200 ग्राम में, ठीक है, देखिएगा ध्यान से थोड़ा सा, मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन करना चाहता हूं। जस्ता और तांबा का रेशियो है पांच तीन, तो यहाँ पर रेशियो में योग्य कितना है पांच तीन आठ, और ग्राम में 200, तो 200 की वैल्यू 8 है, तो 8 से अगर भाग देंगे तो आठ दूनी सोलह, चार जीरो आठ पच्चीस चालीस, ठीक है, तो एक की वैल्यू क्या मिला, एक का वैल्यू 25, तो पांच का वैल्यू पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, तीन का वैल्यू पचहत्तर। देखिए एक सौ पचहत्तर, एक सौ पच्चीस और पचहत्तर जोड़कर हमारा 200 आ रहा है, यानी बिल्कुल सही है। अगर इस तरह के प्रश्न स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर इस तरह का प्रश्न आए तो ऐसे ही सॉल्व करिए, और ये हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मिश्रण से संबंधित। देखिए चार क्वेश्चन और चारों अलग अलग चैप्टर से, अलग अलग टॉपिक से। पांचवा सवाल, यदि अलग अलग किसी काम को पूरा करने में एक्स चार दिन और बाई आठ दिन, आठ सॉरी चार घंटे और बाई आठ घंटे लेते हैं, <clears throat> तो दोनों मिलकर जब ए का समय दिया रहे और बी का समय दिया रहे, यानी जब एक्स का समय दिया रहे और वाई का समय दिया रहे और पूछे कि एक्स प्लस वाई दोनों मिलकर कितने टाइम में करेंगे, तो फॉर्मूला होता है एक्स वाई बटे एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई। ठीक है, आपने टाइम एंड वर्क पढ़ा होगा, ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है कि ए किसी कार्य को दस दिन में, बी उसी कार्य को पंद्रह दिन में, तो दोनों मिलकर, तो ए और बी दिया रहे दोनों मिलकर, तो ए बी बटे ए प्लस बी, वही है कि एक्स और वाई दिया रहे दोनों मिलकर, एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई। ठीक है, यानी चार एक चार दिन में, चार घंटा में और ये आठ घंटा में, बटे चार प्लस आठ, चार गुने आठ बटे आठ चार बारह, चार तिया बारह, आठ बटे तीन घंटा को हम लिख सकते हैं दो पूर्णांक दो बटे तीन घंटा। और अगर मिनट में प्रश्न कह रहा है, ठीक है, तो दो, अगर मिनट में बोल रहा है तो आठ बटे तीन को साठ से गुना कर दीजिए, क्योंकि एक घंटा में साठ मिनट, बीस अठी, अगर मिनट में करे तो मिनट में बदल दीजिए, बीस अठी एक सौ साठ मिनट। ठीक है, और वैसे भी दो घंटा दो पूर्णांक दो बटे तीन यानी आठ बटे तीन को करेंगे तो दो घंटा चालीस मिनट जो एक सौ साठ मिनट के बराबर होगा। है ऑप्शन में, बिल्कुल सीख पा रहे हैं, ये कुछ नहीं है, आठ बटे तीन था ना, साठ से गुना किए, घंटा को मिनट में बदल दिए, एकदम जीरो लेवल से आप सीख पा रहे होंगे। और अगर आपका सहयोग रहा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये मैराथन पहुंचा और लोगों ने अगर इस मैराथन को लाइक किया, हम चाहेंगे कि कमेंट करिए, लाइव क्लास में तो आप लोग है ही लाइव कमेंट कर रहे हैं, लेकिन कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिए, और ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अगर ये पूरे आ, बड़े लेवल तक ये मैराथन की शुरुआत हुई, अगर ये बड़े लोगों तक, बड़े लेवल तक पहुंचा, तो इसको हम बहुत लंबा लेकर चलेंगे। जी हाँ, ये रुकने वाला मैराथन नहीं है, ठीक है, मतलब ये कंटिन्यू चलते रहेगा, अग्रसर जिसको बोलते हैं एकदम। चलिए छठे नंबर सवाल का सॉल्यूशन करते हैं। सवाल क्या कह रहे हैं, धातु ए का 60 किलोग्राम धातु बी के 100 किलोग्राम के साथ मिलाया गया। यदि ए में सीसा और टीन का अनुपात तीन दो और धातु बी में टीन तथा तांबा का अनुपात एक चार, तो कह रहा है नई धातु में टीन कितना है। देखिए दो धातु है जी, एक है 60 केजी का और दूसरा है 100 केजी का। ठीक है, कह रहे हैं यदि धातु ए में, अगर ये धातु ए मानिए और ये धातु बी मानिए, ठीक है, ए में सीसा और टीन, सीसा रेशियो टिन, सीसा और टिन का अनुपात तीन दो, देखो पहले अलग अलग कर दो, तीन दो पांच, पांच की वैल्यू साठ, केजी है तो केजी, ग्राम है तो ग्राम, कोई दिक्कत नहीं। पांच कलम का दाम साठ रुपया तो एक कलम का दाम बारह रुपया, तो तीन का बारह तीन छत्तीस और दो का तीन दो पांच बराबर साठ तो एक बराबर बारह पच्चीस साठ, तो तीन दो पांच बराबर साठ तो एक बराबर बारह, तो तीन बराबर छत्तीस, दो बराबर चौबीस, यानी सीसा छत्तीस मिला, तीन मिला चौबीस। अब ये सौ किलोग्राम जो बी है, यदि धातु ए में सीसे तथा टीन का अनुपात तीन दो और धातु बी में तीन टिन और तांबा एक और चार, टिन रेशियो तांबा, टिन और तांबा क्या है, एक और चार के अनुपात में, यानी एक टिन और चार तांबा, चार एक पांच कलम का दाम सौ रुपया, या चार एक पांच की वैल्यू सौ, तो एक की वैल्यू बीस पच्चीस सौ, तो एक की वैल्यू इधर बीस के जी हो जाएगा और इधर बीस चक अस्सी के जी। प्रश्न क्या पूछ रहा है, प्रश्न ध्यान से देखिएगा, एकदम माइंड को सेट करके। प्रश्न क्या पूछ रहा है सर, प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि नई धातु में टिन, देखिए टिन टोटल कितना है ये पूछ रहा है प्रश्न, टिन का वजन क्या है। तो सर पहले मिश्रण में अब कह रहा है कि यदि इन दोनों को मिला दिया जाए, ठीक है, यदि धातु ए का साठ केजी और धातु बी के साठ केजी के साथ मिलाया गया, मतलब दोनों को मिला देंगे तो कहेंगे सर यहाँ से टिन है चौबीस केजी और यहाँ से टिन है बीस केजी, चौबीस बीस, एक सेकेंड, हाँ चौबीस बीस चौवालीस केजी टिन है जी, ठीक है। टिन का मिश्रण कितना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमने बी नंबर ऑप्शन को टिक लगाया है, यानी ये हमारा बिल्कुल सही उत्तर। कुछ नहीं है, अलग अलग दो दो धातु था, एक साठ केजी था, एक सौ केजी का। टिन और सीसा का, सीसा और टिन का रेशियो दिया था, हमने अलग अलग कर दिया। यहाँ भी टिन और तांबा का रेशियो था, हमने अलग अलग कर दिया। टिन यहाँ से हमें चौबीस केजी मिला, यहाँ से हमें बीस केजी मिला, चौबीस बीस चौवालीस केजी टिन था। यहाँ तक समझ पा रहे हैं आप? हाँ या ना में उत्तर दीजिए। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट समझ में आ रहा होगा आपको, नहीं? चलिए सातवें प्रश्न की बात करें। सातवां प्रश्न कह रहा है ए और बी अलग अलग एक कार्य को छह और बारह दिनों में कर सकते हैं, वे दोनों मिलकर जब ए का दिया रहे बी का दिया रहे और ए प्लस बी पूछे तो फॉर्मूला होता है ए बी बटे ए प्लस बी, ये सबको पता है। छह दिन में छह गुने बारह बटे छह प्लस बारह, यानी छह गुने बारह बटे बारह छह अठारह, छह तिया अठारह, तीन चक बारह, कितने दिन में? चार दिन में, ठीक है, कितने दिन में? चार दिन में। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हमने डी नंबर टिक ऑप्शन को टिक कर दिया है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की, एकदम बिल्कुल समझ में आ रहा है, एकदम छोटे छोटे प्रश्न, कुछ अच्छे अच्छे भी प्रश्न है, कुछ ऐसे भी प्रश्न है जो आपको परेशान कर रहा होगा। सातवें प्रश्न की बात करें, पी क्यू का वैल्यू दिया हुआ, आर एस का वैल्यू देखिए, पी का वैल्यू पहला है तो पहले वाले को पी है, क्यू बाद में है तो ये आर होगा, पी चार है, आर की वैल्यू आठ, एस की वैल्यू पांच, एक्स मतलब सबका वैल्यू गिवन है। आपको क्या चाहिए? P S X into Q R Y, ये हमें मान चाहिए। देखो पी पहले है तो पी का वैल्यू पहले वाला तीन गुने, एस बाद में है तो एस की वैल्यू बाद वाला पांच, एक्स, एक्स पहले है तो इसकी वैल्यू पहले वाला पांच, बीच में रेशियो का साइन, क्यू, क्यू बाद में है तो इसकी वैल्यू बाद वाला, आर पहले है तो इसकी वैल्यू आठ पहले वाला, और वाई बाद में है तो इसकी वैल्यू बाद वाला, यानी पांच पच्चे पच्चीस तिया पचहत्तर रेशियो आठ चक बत्तीस तिया छियानवे, तीन से काटिए पच्चीस तिया पचहत्तर बत्तीस तिया छियानवे, यानी ये इस प्रश्न का उत्तर है पच्चीस रेशियो बत्तीस। This is the right answer of this question. बिल्कुल सीख पा रहे, सीख भी पा रहे होंगे, साथ ही साथ समझ भी पा रहे होंगे, ठीक है। और अगर किसी को जीवन में समझाने की जरूरत पड़े तो मुझे इतना तो पता है कि जब आप मुझसे पढ़ के निकलेंगे ना तो सीखेंगे भी, समझेंगे भी और समझाएंगे भी। और हमने फर्स्ट लाइन में बोला है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं इसको तब तक इसको छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। चलिए नौवें प्रश्न की बात करें, जो नौवा आपके सामने है, कह रहा है बहुत बेहतरीन सवाल, ए किसी कार्य को 10 दिन में जबकि बी से 15 दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर। ये छोटे छोटे प्रश्न आ रहे हैं बीच बीच में। जब ए दिया रहे और बी दिया रहे और ए प्लस बी पूछे तो फॉर्मूला क्या होता है, ए बी बटे ए प्लस बी, यानी 10 गुने 15 बटे, अभी इसमें हार्ड वाले भी प्रश्न आएंगे, परेशान मत होइए, यानी 10 गुने 15 बटे 25, पाँच तिया पंद्रह, पाँच पचे पच्चीस, पाँच दूनी दस, तीन दूनी, जी हाँ, ये तो हल्के वाले प्रश्न अभी हैं, अभी धीरे धीरे लेवल प्रश्न का बढ़ेगा, ठीक है, और उसके बाद देखिएगा जो मजा है यहाँ पे पढ़ने में। चलिए आ चुका है चैप्टर, नया चैप्टर आ गया जी, ये परसेंटेज का क्वेश्चन हो गया, ठीक है। ये क्या चीज का क्वेश्चन है, प्रतिशत का क्वेश्चन है। और आइए सीधे सीधे हम इसके सॉल्यूशन की बात करें। कह रहा है 1500 का 45%, ठीक है, 1500 का 45 प्रतिशत प्लस 1700 का 35% बराबर 3175 का एक्स प्रतिशत, ठीक है। हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, इस एक्स की वैल्यू चाहिए जहां की आप देख पा रहे हैं। अगर क्वेश्चन सही टाइप है तो 100% उत्तर भी सही आएगा। 1500 का का मतलब गुना 45, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में 100, प्लस 1700 का का मतलब गुना 35, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में 100, 3175 का का मतलब गुना एक्स, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में 100। किसी भी प्रतिशत को हटाने के लिए बटा में क्या करना होता है, 100 देना होता है। डबल जीरो से डबल जीरो, डबल जीरो से डबल जीरो। अब देखिए 5 से काटिए या फिर 25 से भी काट सकते हैं, 25 चक सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, छः और सात, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, हाँ ये एक सौ सत्ताईस बार में कटेगा। आ, पैंतालीस गुने पंद्रह करना हो तो पैंतालीस दही के ढाई साढ़े चार सौ तो पहले होगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ पे। पैंतालीस दही के साढ़े चार सौ और पैंतालीस का आधा दो साढ़े बाईस होता है, यानी साढ़े चार सौ का आधा दो सौ पच्चीस, तो चार दो छः सौ पचास बीस पचहत्तर, छः सौ पचहत्तर। पैंतीस गुने सत्रह थोड़ा सा करना पड़ेगा कि भाई होता क्या है। पैंतीस गुने सत्रह, सात पच्चे पैंतीस के पाँच हाथ में रहा तीन, ठीक है, सात पच्चे पैंतीस हाथ में रहा तीन, सत्ती इक्कीस तीन चौबीस, और ये पैंतीस बार में पाँच पाँच चार नौ, ठीक है, सात पच्चे पैंतीस के पाँच हाथ में रहा तीन, सत्ती इक्कीस तीन चौबीस, पाँच पाँच चार नौ तीन दो पाँच, पाँच सौ पंचानवे, ठीक है। ये थोड़ा थोड़ा सा तो आपको करना ही पड़ेगा। एक सौ सत्ताईस एक्स बटे फोर, क्योंकि बटा में चार बचा हुआ था। अगर हम इन दोनों को जोड़ते हैं तो आएगा 600 और 600 1200, बारह सौ सत्तर आएगा बराबर एक सौ सत्ताईस एक्स बटे चार। क्या ये दस बार में कटेगा? देखिए ना, दस बार में कट गया। ये भाग में इधर गुना में, यानी एक्स बराबर दस चक। बिल्कुल जैसा कि आप देख पा रहे हैं, नन ऑप्शन होगा, कोई बात नहीं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। चालीस ऑप्शन में नहीं है तो ये चालीस के लिए हम नन, हमने नन को टिक लगा दिया। एकदम बिल्कुल देखिएगा, सीख पा रहे हैं हर चैप्टर से ये प्रश्न, ये ये जो महा स्पेशल सीरीज की हमने शुरुआत की है, ये इतना बेहतर है कि हर चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं यहाँ पे। जी हाँ, ये इतना स्पेशल है कि हर चैप्टर से, देखिए ना, अभी हमारा नंबर सिस्टम, ये हमारा परसेंटेज से आ गया, अब अगला पता नहीं हो सकता कौन सा आ जाए, अभी फिलहाल परसेंटेज से ही एक एक दो दो प्रश्न हर चैप्टर से रखा गया। चलिए इसके सॉल्यूशन की बात करें। 360 का का मतलब गुना एक्स बटे सौ बराबर एक सौ उनतीस दशमलव छह। देखो बाबू, प्रतिशत पॉइंट हटाएंगे, बटा में जीरो हो जाएगा। एक्स का मान चाहिए, एक जीरो से एक जीरो काट दें, काट दें। अब छह देखिए बारह, एक नीचे से नीचे कटेगा ना, बराबर में नीचे नीचे कटता है और गुना में तिरछा तिरछी कटता है, तो तिरछा तिरछी एक जीरो कटा, नीचे नीचे एक जीरो कटा। अब देखिएगा छह से काटिए, छह छह छत्तीस, छह दूनी बारह, छह कम छह, छह छह छत्तीस, लीजिए और कट गया छत्तीस बार में, यानी पूरे पूरे कट जाएगा। एक्स की वैल्यू थर्टी सिक्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं पहले ऑप्शन पे ही हमने टिक लगा दिया। सीख पा रहे हैं, एकदम मजा आ रहा है। फर्स्ट क्लास के फीडबैक के बाद मुझे ऐसा फील हो जाएगा कि आप इस ट्वेंटी ट्वेंटी मैराथन को कितना पसंद करते हैं। उसके साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि नहीं, जो सामने वाले सर हैं, आई I mean mean, मैं, अगर आपको लगता है कि इन सर से मुझे मैथ और रीजनिंग की जीरो लेवल से क्लासेस करनी है, तो एक बैच है संकल्प बैच, एप्लीकेशन का नाम है DREAM CLASSES OFFICIAL. वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे है, एप्लीकेशन पे डिस्क्रिप्शन को खोलिए, संकल्प बैच को ज्वाइन करिए, रजिस्टर करिए और पेड कोर्स में जाइएगा, कॉम्पिटेटिव में जाइएगा, आपको एक बैच दिखेगा। कौन सा? Sankalp batch, math reasoning GK, sorry math reasoning और एडवांस में, तीनों की तैयारी बैच में एक साल पढ़ाएंगे, लेकिन वो आपके कोर्स के अंदर दो साल की वैलिडिटी रहेगी। मतलब वीडियो जो है वो जो क्लास होगा ना लाइव, वो एज ए रिकॉर्डेड दो साल तक रहेगा, तो उस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत शानदार बैच है, बहुत डिमांड है उस बैच की, उसमें लगभग में हजारों बच्चे जुड़ चुके हैं उसके अंदर, सौ की बात नहीं कर रहा हूं, हजारों उसके अंदर जुड़ चुके हैं, तो आप पीछे क्यों रहेंगे। इस समय अशोक की लीजिए एज रिलेटेड, मैंने बोला था ना कि हर प्रश्न जो है एक नया, एक नई ऊर्जा का संचार लेकर आ रहा है आपके अंदर, ठीक है। एक हर प्रश्न जो है, क्योंकि चैप्टर टॉपिक चेंज हो रहा है ना, सब्जेक्ट टॉपिक चेंज हो रहा है, कहीं परसेंटेज, कहीं प्रॉफिट एंड लॉस, कहीं एज रिलेटेड, अभी देखिए एज रिलेटेड आ गया, टाइम एंड वर्क, ठीक है, पता नहीं time and distance, simple interest, compound, क्या आ जाए अगला प्रश्न कोई पता नहीं। इस समय अशोक की आयु और प्रदीप की आयु का अनुपात चार अनुपात पांच है। अशोक अनुपात प्रदीप, इस समय अशोक की आयु और प्रदीप की आयु का अनुपात चार अनुपात तीन। देखिए अभी फिलहाल वर्तमान में आ, ये लोग चार अनुपात तीन में हैं। कह रहे हैं छह वर्ष बाद, यहां देखो बाबू, छह वर्ष बाद अशोक की आयु छब्बीस वर्ष हो जाएगी। अशोक छह वर्ष बाद कितने का हो जाएगा? छब्बीस वर्ष का। एकदम ध्यान से देखिए, सिंपल समझने का लॉजिक है, एकदम सिंपल लॉजिक है। अगर आपको मैं कहूं कि तुम छह साल बाद छब्बीस साल के हो जाओगे, इसका मतलब आप जो हैं आप छह साल बाद छब्बीस के हो जाएंगे, इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि अभी आप बीस साल के हैं। क्या मैं सही कह रहा हूं? अशोक छह साल बाद छब्बीस का हो जाएगा, यानी अभी फिलहाल अशोक कितने वर्ष का है? सिंपल सोचिए ना, आपको कोई बोले कि तुम छह साल बाद छब्बीस हो जाओगे, तो छह साल बाद होंगे ना, अभी फिलहाल कितने के हैं? बीस के। तो कहेंगे कि अशोक जो है वो वर्तमान में, वर्तमान में कितने का है? छब्बीस माइनस छह, बीस वर्ष का। और यहां देखिए my dear student कि जब अशोक वर्तमान में बीस साल का है तो अशोक का रेशियो वर्तमान में कितना है, क्योंकि ये कह रहा है इस समय, इस समय यानी वर्तमान में अशोक और प्रदीप की आयु का अनुपात, ये जो रेशियो आप, रेशियो जो आपको दिया हुआ है किस चीज का दिया हुआ है? वर्तमान वाला रेशियो है। तो वर्तमान में अशोक चार है जिसकी वैल्यू बीस, चार कलम का दाम बीस रुपया तो एक कलम का दाम, ये कलम वाला हम जानबूझ कर लाते हैं ताकि हम समझा पाए आपको। चार कलम का दाम बीस रुपया तो एक कलम का दाम चार पच्चीस बीस, पांच रुपया। जब अशोक रेशियो में चार है तो चार की वैल्यू बीस है, तो बेचारा प्रदीप तो रेशियो में तीन है, तो चार का वैल्यू बीस तो एक का पांच, तो तीन कितने का हो जाएगा? पंद्रह वर्ष का। यानी प्रदीप अभी वर्तमान में कितने का है? पंद्रह। तो कर रहा है इस समय प्रदीप की आयु कितनी? सिंपल सोचिए ना, चार का मान बीस है तो एक का मान पांच, चार का मान बीस है तो एक का मान पांच, तो तीन का मान पांच तिया पंद्रह। एकदम पॉइंट टू पॉइंट एकदम सॉल्यूशन। बारह प्रश्न को हम डील कर चुके हैं, आठ प्रश्न, क्योंकि ये ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज है और बीस में बीस लाने की कोशिश करिए। लगभग चालीस पैंतालीस पचास मिनट का ये सीरीज होगा, ठीक है। कोई पचास भी हो सकता है, कोई पचपन भी हो सकता है। अगर हल्के हल्के प्रश्न है तो तीस पैंतीस पे भी काम चल जाएगा, मतलब समय की कोई पाबंदी नहीं है। देखिए भेड़, टॉपिक चेंज, चैप्टर चेंज और आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार, मतलब मन में चलते रहता है, पता नहीं अगला क्वेश्चन क्या होगा, अगला क्वेश्चन क्या रहेगा, कौन से चैप्टर से सर पूछ देंगे। ये एक कंपटीशन की भावना हुई आपके अंदर और कुछ कर गुजरने की भी भावना आ रही है आपके अंदर। तो ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी सीरीज है इसको इतना लाड प्यार करिए, इतना शेयर करिए कि ये सीरीज मैं पूरी हमेशा लाइफ टाइम आपके कोर्स के, आपके बैच के अंदर मैं ला सकूं, आपके इस चैनल के ऊपर ला सकूं, ठीक है। तो ये तमन्ना, ये उम्मीद मैं आपसे रखता हूं और ये आपसे ही पॉसिबल है। जितना लाइक होगा, जितना शेयर होगा, जितना चैनल बच्चों, बच्चे लोग सब्सक्राइब करेंगे, उसी आधार पे इस सीरीज को हम आगे बढ़ाएंगे। कब है ये सीरीज? दोपहर में एक बजे से रेगुलर। भेड़ और गडेरियों के एक समूह में सोलह पैर हैं। <clears throat> पैर कितने? पैर सोलह, जो सिरों की संख्या से दस अधिक है। तो सिर कितना? पैर जो सोलह है ना, वो सिर से दस अधिक है, तो सिर सोलह में से दस घटा दीजिए, सिर छह। यहां तक कोई दिक्कत? करे भेड़ और गड़ेरिया। अच्छा गड़ेरिया कौन भाई? गड़ेरिया वो जो भेड़ को चराता है, यानी किसी इंसान की बात कर रहा है। भेड़ और गड़ेरियों के एक समूह में सोलह पैर हैं। पैर दो भी हो सकता है किसी का, जैसे गड़ेरिया है यानी इंसान है तो दो पैर होगा, भेड़ का चार। एक बात तो क्लियर है, <clears throat> पैर दो हो, तीन हो या चार हो, गर्दन तो एक ही बात, एक ही होता है ना सबका। सिर की बात करें, सिर यानी गर्दन एक ही होता है, कट गया तो कट गया, नहीं तो कह रहे हैं भेड़ और गडेरियों के एक समूह में सोलह पैर है जो सिरों की संख्या से दस अधिक है, यानी सिर जो है वो दस कम है। तो कह रहा है भेड़ की संख्या। देखिए एक ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं, एक हॉट ट्रिक की बात कर रहे हैं, और ये ट्रिक सिर्फ चार पैर वालों का, चार पैर, चार पैर वालों के ऊपर लगेगा, दो पैर वालों के नहीं। तो भेड़ के कितने पैर होते हैं? चार। अगर गडेरिया पूछता तो फिर हम कुछ लंबा लेकर जाते। तो ट्रिक ये है, चार पैर वालों, चार पैर वालों की संख्या, चार पैर वालों की संख्या बराबर फॉर्मूला होता है L by two minus H. L यानी लेग यानी पैर, और एच यानी हेड यानी सिर, ठीक है। तो भेड़ का ही पूछ रहे हैं जी, तो चार पैर है ना भेड़ का, भेड़ की संख्या। कई सर गड़ेरिया का पूछता था, कोई बात नहीं, पहले भेड़ निकाल के टोटल में भेड़ का घटा देते, गड़ेरिया निकल जाता। एल बाई टू, लेग कितने हैं जी पैर? सोलह बटे दो माइनस सिर कितने हैं? छह। हालांकि ऐसे कटता नहीं है पर मैं डायरेक्ट काट रहा हूं। आठ में से छह गया, दो भेड़ है भाई इस प्रश्न में, आई मीन यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न का पहला उत्तर समझ में आ रहा है, समझ भी पा रहे होंगे और लगता होगा कि भाई कुछ अच्छा सीख रहे हैं आज। एक बेहतरीन क्लास से पाला पड़ा है आपका, नहीं? और लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बहुत अच्छा लगेगा हमें। मैंने बोला तो कि ये सीरीज मैं आप लोगों के हाथों में छोड़ रहा हूं, जैसी जितना भीड़ रहेगा उस सीरीज को उतना बेहतर कर देंगे। बीस बीस की जगह कहिएगा तो पच्चीस पच्चीस का, फिलहाल तो बीस बीस का कम से कम पचास सीरीज हम चलाएंगे, उसके बाद हम कुछ नया डिसाइड करेंगे। यम का आठ पूर्णांक एक बटे तीन को आठ तीन चौबीस एक पच्चीस बटे तीन लिख दीजिए, पच्चीस बटे तीन प्रतिशत बराबर डेढ़ सौ। परसेंटेज का क्वेश्चन देख पा रहे हैं आप। यम का का मतलब गुना पच्चीस बटे तीन। अब बाबू परसेंटेज में पढ़ाते हैं और सुना होगा आपने, नहीं सुना है तो जान लीजिए कि जो प्रतिशत लगा है अगर इसको हटाने का मन करे ना तो उस प्रतिशत के जगह पर एक बटे सौ से गुना किया जाता है। कोई कोई सर बोलते हैं कि सौ से भाग दे दीजिए, कंफ्यूज हो जाइएगा, एक बटे सौ से गुना करिए बराबर डेढ़ सौ। देखिए डायरेक्ट काटिए, पच्चीस छक बराबर में ऊपर ऊपर काट सकते, पच्चीस छक डेढ़ सौ, यम बटे तीन सौ, सौ गुने तीन, क्योंकि ऐसे ऐसे तो कटेगा नहीं, बराबर छः, यम बराबर ये भाग में इधर गुना में, थोड़ा सा लंबा इसलिए लेकर जा रहे हैं ताकि हम आपको हंड्रेड परसेंट नहीं टू हंड्रेड परसेंट समझा सके। यम का वैल्यू अठारह सौ। सीख पा रहे पक्का? चलो बहुत अच्छी बात है फिर तो। ये पंद्रह नंबर, राम एक गाय को आठ सौ रुपये में खरीद कर एक हजार रुपये में बेच दिया, खरीदा कितना? प्रॉफिट एंड लॉस आ गया जी, परसेंटेज से प्रॉफिट एंड लॉस। छह सात चैप्टर हम कवर कर चुके हैं एक एक दो दो प्रश्नों से। खरीदा राम ने आठ सौ में और बेचा कितने में? लाभ हानि की बात हो रहा है सर, बेचा गया एक हजार में, तो आठ सौ वाला खरीद कर दो सौ में एक हजार में बेच देंगे तो लाभ कितने का? सर लाभ दो सौ का प्रश्न पूछ रहा है, लाभ प्रतिशत, प्रतिशत लाभ बराबर फॉर्मूला होता है लाभ गुने सौ बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब खरीदना, लाभ गुने सौ और कितने में खरीदा गया? दो चक पच्चीस चक सौ, ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हुआ जो आपके बी नंबर ऑप्शन को हम टिक कर पा रहे हैं। समझ में आ रहा है? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। अगर आप इस आप इस मैराथन में हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये बहुत अच्छी बात है हमारे लिए, ठीक है। और मैं राहुल sir, owner of Dream Classes, आपका वेलकम, हार्दिक अभिनंदन करता हूं इस मैराथन में कि इसी तरह से आप हमारे साथ रेगुलर बने रहिएगा। ओके, चलिए सोलहवें नंबर सोलहवें नंबर प्रश्न की बात करें कि पांच सौ रुपये का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से एक पूर्णांक एक बटे दो है ये, ऐसे एक पूर्णांक एक बटे दो, इसको डेढ़ वर्ष भी कर सकते हैं। लीजिए चैप्टर चेंज हो गया, भूल ही गए। <laughs> ये क्या है जी, चक्रवृद्धि ब्याज आ गया अब आपको, कंपाउंड इंटरेस्ट। जो जीडी वाले स्टूडेंट हैं वो इस मैराथन को कुछ भी हो जाए, इस मैराथन को कभी मत छोड़िएगा, वरना जीवन भर पछताते रहिएगा। पांच हजार रुपए का दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से डेढ़ वर्ष, एक पूर्णांक एक बटे दो यानी डेढ़ वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, जबकि ब्याज प्रति छमाही हो। देखिए जब ब्याज छमाही हो, छमाही का मतलब हर छह महीने पर आपको ब्याज देना हो, तो याद रखिएगा कि समय में दो से गुना किया जाता है और दर में दो से भाग दिया जाता है। सबसे बड़ा काम, एक पूर्णांक एक बटे दो को तीन बटे दो लिख सकते हैं। याद रखिएगा इस बात को, यदि ब्याज की दर छमाही हो तो दो रूल, पहला कि समय में दो से गुना करेंगे, दूसरा कि दर में दो से भाग देंगे। पहला ही काम कर लीजिए, समय यही है ना, समय है तीन बटे दो और इसमें हम दो से गुना कर देंगे तो दो से दो कट गया, समय कितना बचा? तीन, वर्ष नहीं कह सकते हैं, तीन छमाही बोल सकते हैं। दर कितना है बाबू? दर है दस, और दस में दो से भाग देंगे पांच प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब क्या कह रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, सी आई बराबर फॉर्मूला होता है पी इंटू, या फिर एकदम बढ़िया से लिखिए हिंदी में कि चक्रवृद्धि ब्याज बराबर, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर मूलधन इंटू, मूलधन इंटू वन प्लस दर बटे सौ पर पावर समय, और ब्याज चाहिए तो ये मिश्रधन में मूलधन को घटाना होता है। ध्यान से समझिएगा माय डियर स्टूडेंट, मूलधन है पांच हजार, पांच हजार इंटू रेट ऑफ इंटरेस्ट, अब घट गया ना पांच बटे सौ, और छमाही संयोजन हुआ तो कितना द, समय में तीन से दो से गुना किए ना तो तीन बच गया, माइनस मूलधन कितना था पांच हजार, बीस बार में कटेगा तो ये हो जाएगा पांच हजार। मैं थोड़ा सा यहाँ टाइम लूंगा, मैं इधर आ जाता हूँ, ठीक है। पांच हजार गुने बीस और एक इक्कीस बटे बीस गुने, छोड़िए इधर भी हो जाएगा, पांच हजार गुने बीस एकम बीस और एक इक्कीस बटे बीस, तीन बार में ना इक्कीस बटे बीस गुने इक्कीस बटे बीस और माइनस पांच हजार, क्योंकि ये यहां तक जो है ना ये मिश्रधन है, मूलधन घटाइएगा तभी ब्याज निकलेगा। देखो तीन जीरो एक दो तीन जीरो एक दो तीन जीरो। अब मुझे थोड़ा सा फोन यूज करना पड़ेगा क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम ज्यादा ले लेगा ना, और ये सीरीज हम चाहते हैं कि कम समय में लगे। इक्कीस गुने इक्कीस गुने इक्कीस और गुने पांच करते हैं तो छियालीस हजार तीन सौ पांच और भागे दो दूनी चार दूनी आठ, भागे भागे आठ अगर हम करते हैं और माइनस पांच हजार करिएगा, ठीक है, तो इसका मान जो आएगा, ये टोटल आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा सात सौ अट्ठासी दशमलव एक दो पांच, हाँ सात सौ अट्ठासी दशमलव एक दो पांच रुपया ये ब्याज पांच हजार। इसका इसका जो मान आएगा ये आएगा संतावन सौ अट्ठासी दशमलव एक दो पांच, तो ये सत्तावन सौ अट्ठासी में पांच हजार घटेगा ना तो सात सौ अट्ठासी दशमलव एक दो पांच। और ये क्या बात है, बहुत बढ़िया। मिश्रधन हमें ब्याज चाहिए तो ब्याज में मिश्रधन में मूलधन घटाएंगे, इसलिए हमने इस मूलधन को घटाना घटाया। आप आराम से देख सकते हैं, ठीक है, कि इसका सही फॉर्मूला क्या है। बिल्कुल यही उत्तर वहां से भी मिलेगा और ये बिल्कुल अद्भुत तरीका, ये इस प्रश्न का सही उत्तर, ठीक है। हरिवंश राय बच्चन जी ने कहा है कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। और क्या जी, और बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है, मोहन किसी वस्तु को एक सौ रुपये में खरीदकर अस्सी रुपये में बेच दिया। लीजिए, बाबू ने खरीदा कितने में? मोहन बाबू ने सौ में, और बेचा कितने में? हालांकि मुझे इतना लंबा लेकर नहीं जाना था, खरीदना बेचना ऐसे ही लग रहा है कि हानि कितने का हुआ। सर हानि बीस का हुआ। क्या पूछ रहा है? उसका हानि प्रतिशत, प्रतिशत हानि बराबर हानि गुने सौ। जब हानि होगा तो क्रय मूल्य ऐसे भी बड़ा ही होता है, तो क्रय मूल्य बटे क्रय मूल्य सौ से सौ, बीस परसेंट का लॉस हुआ जी। वो तो ऐसे भी समझ सकते हैं कि सौ वाला अस्सी में बिका तो बीस परसेंट का लॉस, सौ वाला एक सौ बीस में बिके, फिर वही प्रॉब्लम एकदम आराम से कर सकते हैं सॉल्व। चार सौ पचास रुपए की वस्तु को कितने में बेचा जाए कि दस परसेंट का। देखिए एकदम हॉट मैजिक ट्रिक, शॉर्ट नहीं हॉट मैजिक ट्रिक। आपने आपके वस्तु का दाम कितना है चार सौ पचास, गुना का साइन लगा दीजिए, कितना का लाभ चाहते हैं दस परसेंट। परसेंटेज आप पढ़े हैं कि दस परसेंट का लाभ यानी इरादा है एक सौ दस परसेंट पर बेचने का, तो साढ़े चार सौ का वस्तु है, दस परसेंट का लाभ चाहिए तो एक सौ दस बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो, क्योंकि प्रतिशत हटाएंगे ना तो बटा में सौ आएगा, डबल जीरो पैंतालीस गुने ग्यारह, आपको वस्तु में कितना में बेचना पड़ेगा चार सौ पंचानवे में। तो पैंतालीस का, अच्छा साढ़े चार सौ का दस परसेंट पैंतालीस रुपया होता है, तो साढ़े चार सौ में पैंतालीस जोड़िए, ऐसो साढ़े चार सौ पंचानवे ही आएगा। आपको वस्तु को कितने में बेचना पड़ेगा चार सौ पंचानवे में बेचिएगा तो क्या होगा दस परसेंट का प्रॉफिट होगा। चलिए उन्नीसवां नंबर सवाल, निशा किसी सामान को एक हजार रुपये में खरीदकर आठ सौ चालीस में बेची। खरीदी निशा एक हजार में, उसने बेचा आठ सौ चालीस में, हानि हो गया। हजार वाला एक, एक आठ सौ चालीस में बिका, एक सौ साठ रुपये का लाभ हुआ, आ सॉरी हानि हुआ। तो हानि प्रतिशत, प्रतिशत हानि बराबर हानि गुने सौ अब बटे क्रय मूल्य कितना था, सॉरी एक हजार, एक दो तीन, एक दो तीन, सोलह परसेंट का हानि हुआ। एक सेकेंड, निशा ने किसी सामान को हजार रुपये में खरीदकर आठ सौ चालीस रुपये में बेच दिया, तो हानि प्रतिशत, हाँ कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक हजार वाला आठ सौ चालीस में बेची तो एक सौ साठ का हानि हुआ, तो प्रतिशत हानि बराबर हानि गुने सौ अब बटे क्रय मूल्य, खरीदी कितने में, ठीक तो है, तीन गो जीरो कट गया, सोलह परसेंट का हानि। एकदम सबसे आसान तरीका समझ में आ रहा होगा। और इस पहले सेशन का ये आखिरी प्रश्न थोड़ा सा शानदार हमने रखा है, थोड़ा सा लेवल वाला हमने रखा है, क्योंकि हर प्रश्न जैसे शुरू से तो कुछ अच्छा खट्टा मीठा चल ही रहा था, लेकिन ये जो आखिरी प्रश्न है इसमें हम थोड़ा सा मिक्सचर एंड एलिगेशन लेके आ चुके हैं। मतलब एक सेशन के बाद आपको ये अनुभव हो जाए कि ये जो हमारे राहुल सर हैं ये किस लेवल तक के प्रश्नों को सॉल्व करा सकते हैं। जो बच्चे सीजीएल वाले हैं वो भी हमारे साथ बने रहेंगे, जो रेलवे के बच्चे हैं, डिफेंस के बच्चे हैं, सुपर टेट के स्टूडेंट हैं, सीटेट में भी पंद्रह नंबर का मैथ पूछता है, ये आपको पता है। तो ये सीरीज हर एग्जाम में काम आएगा। सीटेट में पूछता है ना पंद्रह नंबर का, तो बिल्कुल यहाँ से अगर आप हमारे साथ बनते हैं, पंद्रह बीस टेस्ट सीरीज भी, बीस सेट भी एक यहाँ से मारते हैं तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिएगा, एक धातु में जस्ता और तांबा पांच अनुपात आठ के अनुपात में तथा दूसरी धातु में पांच अनुपात तीन के अनुपात में, दोनों धातुओं को बराबर मात्रा में पिघलाने पर बने मिश्रण में जस्ता और तांबा। देखिए एक धातु है जस्ता और तांबा पांच अनुपात आठ, एक दूसरा धातु है इसमें जस्ता और तांबा, जस्ता और तांबा पांच अनुपात तीन, ठीक है। अब इन दोनों को पिघलाकर एक बड़ा धातु बनाया गया। पूछ रहा है इसमें जस्ता और तांबा का रेशियो क्या होना चाहिए। देखिए पहले अगर जस्ता की बात करें तो पहले, और इधर तांबा की बात करें, पहले जस्ता ही निकाल लीजिए। तो यहाँ जस्ता कितना है, ध्यान से देखिएगा एकदम समझ के। सर यहाँ जस्ता पांच है, यहाँ जस्ता कितना है पांच में, कितने में, आठ में ना, अरे जस्ता पांच है, ये आठ में नहीं, आठ तो तांबा है, टोटल आठ पांच तेरह में। तो जो चीज निकालना है उसको ऊपर रखिएगा और उसका कंपेरिजन टोटल से, ये रूल होता है मिक्सचर एंड एलिगेशन, एकदम जीरो लेवल से हमारी वीडियोस देखिए समझ में आएगा आपको। तो जस्ता पांच है, आठ में नहीं, आठ तो तांबा है, आठ पांच तेरह में, प्लस जस्ता यहां भी पांच है लेकिन पांच तीन आठ में, ये जस्ता का रेशियो हो गया। तांबा की बात करें तो कहेंगे सर यहां तांबा आठ है, कितने में, आठ पांच तेरह में, प्लस यहां तांबा तीन है, पांच तीन आठ में, और इन दोनों के बीच एक रेशियो चाहिए, ठीक है। पहले जस्ता को हम इधर जोड़ देते हैं क्योंकि यहां पर तो हो नहीं पाएगा। तेरह और आठ का एलसीएम तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अठी एक सौ चार हो जाएगा एलसीएम। तो ये तेरह सत्ते आठ बार में आठ पचे चालीस प्लस तेरह बार में तेरह पचे पैंसठ, तेरह बार में बढ़े तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अठी आठ में तेरह से भाग देंगे, एक सौ चार में आठ से भाग देंगे तो तेरह बार में एक सौ चार आएगा, तो चालीस पचास साठ चालीस एक सौ पाँच बटे चार, ये आया जस्ता। तांबा की बात करें, इधर भी तेरह और आठ ही है, तो ये आपका हो जाएगा एक सौ चार, एलसीएम तेरह और आठ का, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अठी चलो से आठ बार में अठी अठी चौसठ, ये तेरह बार में लगेगा एक सौ चौसठ, एक सौ चार में, ठीक है, एक सौ चार में तेरह बार में लगेगा तेरह तिया उनचालीस, ये आपका हो गया साठ चालीस सौ और नौ चार तेरह, छः तीन नौ एक सौ दस बटे एक सौ चार। देखिए अब आपसे क्या पूछा गया, आपसे पूछा गया जस्ता और तांबा का अनुपात नए बर्तन में, तो जस्ता रेशियो तांबा, ये चीज हमें फाइंड आउट करना है। बहुत ही सिंपल है, एकदम ध्यान से सुनिएगा। जस्ता कितना है 105 बटे एक सौ चार और रेशियो तांबा कितना है 103 बटे एक सौ चार। देखो बाबू कुछ नहीं करना है, करिएगा क्या कि 105 बटे एक सौ चार को रहने दीजिए, और ये रेशियो का मतलब होता है भाग, और अभी अभी हम पढ़े हैं, हमें पता भी है कि ये भाग होता है, अगर हम इसको गुना में कन्वर्ट करेंगे तो 104 नीचे चल जाएगा और 103 ऊपर, 104 ऊपर चल जाएगा, 103 नीचे हो जाएगा, 104 से 104 कट गया, यानी 105 बटे एक सौ तीन हो गया, यानी 105 रेशियो 103। देखिए तो आपके ऑप्शन में है, जी हाँ, यानी इस पहले मैराथन का समापन हुआ 20 में 20, 2020 स्पेशल मैराथन। अगर आपको जीरो लेवल से मैथ पढ़ना है तो संकल्प बैच लीजिए, बाकी अगर इसी तरह से आप बनते रहिए, पढ़ते रहिए। हम आपसे अनुरोध करेंगे कि लाइव, लाइव चैट में नहीं, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इस क्लास का फीडबैक दीजिए, ताकि जो नए बच्चे आए वो भी देखें कि किस तरह की क्लासेस यहाँ पे करवाई जाती है, क्या लेवल रहता है इस क्लास का। ठीक है, उम्मीद है कि बहुत अच्छा फीडबैक आप लोगों से मिलेगा, और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और ऐसे ही DREAM CLASSES के परिवार के साथ बने रहिए और अच्छा करते रहिए, सफलताओं को प्राप्त करते रहिए।